Hello students, Elite Studies Indore के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज MPPSC की तैयारी करने वाले हर अभ्यर्थी के मन में, या यूँ कह लें कि डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बनने का सपना देखने वाले हर एक विद्यार्थी के मन में वर्तमान परिस्थितियों को लेकर बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और कहीं ना कहीं इन सवालों से, इन चीज़ों से परेशान होकर बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं अपनी पढ़ाई को प्रभावित कर रहे हैं। आज मैं उन सभी अभ्यर्थियों को इस वीडियो के माध्यम से एक संदेश देना चाहता हूँ, सारी बातों को आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप सभी से कहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक आराम से अच्छे से सुनिएगा और निश्चित रूप से बहुत सारी चीज़ों के सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। आपसे एक और बात कहना चाहूँगा कि इस वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर करें ताकि उनको एक सफल मार्गदर्शन का ज्ञान हो सके, पता चल सके और आप ही की तरह वो भी अगर परेशान हैं चीज़ों को लेकर तो उनको भी एक नई दिशा प्राप्त हो सके। चलिए शुरू करते हैं अपनी बात। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जिन अभ्यर्थियों ने MPPSC की तैयारी करने वाले बच्चों ने MPPSC दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस की मुख्य परीक्षा दी है, उनमें से कई बच्चे ऐसे हैं जिनका एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया है, लेकिन वो अभी भी तैयारी कर रहे हैं यह सोचकर कि उनका 2019 मुख्य परीक्षा में मेरिट में नाम आएगा या नहीं आएगा, और वो इंटरव्यू की तैयारी करने से बच रहे हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि ये सोच रहे हैं कि उनका हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो वो अब जो है MPPSC 2020 की तैयारी में जुट गए हैं। तो देखिए, यहाँ पर क्लियर दो चीज़ें हैं कि एक बच्चा वो है जिसका एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया है, उसको अंदर से लग रहा है कि उसका इंटरव्यू कॉल होगा, लेकिन वो अभी मेंस के रिज़ल्ट का वेट कर रहा है और वो सोच रहा है कि जब रिज़ल्ट आएगा उसके बाद इंटरव्यू की तैयारी करेगा। देखिए, जब कोई चीज़ हम अच्छी करते हैं तो निश्चित रूप से हमारी आत्मा, हमारे दिल से आवाज़ आती है कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि वो मेहनत, वो कॉन्फिडेंस बोलता है। तो ऐसे बच्चों को मैं कहूँगा कि देखिए, आप भले ही MPPSC 2020 की तैयारी कर रहे हों, लेकिन आपको इंटरव्यू की तैयारी नहीं छोड़नी चाहिए। इंटरव्यू की तैयारी करने के लिए आपको डेली करंट अफेयर्स, साथ ही आपको इंटरव्यू से जुड़ी हुई चीज़ों को पढ़ते रहना चाहिए, जिससे कि जब आपका इंटरव्यू कॉल होगा तो ऐसा ना हो कि एकदम से आपको, जैसे कि आप जानते हैं कि फरवरी में इंटरव्यू है तो एक डेढ़ महीने में इतना कवर अप नहीं कर पाएंगे। 175 नंबर का इंटरव्यू, जिसमें कि 150 प्लस नंबर लाना एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क होता है।
आपका जीएस बहुत अच्छा होगा, मैं मान सकता हूँ, आपकी बहुत अच्छी कमांड होगी, लेकिन इंटरव्यू में सिर्फ जीएस से क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। आपकी पर्सनल प्रोफाइल हो गई, आपके जो समसामयिकी के मुद्दे हैं, इश्यूज़ हैं, आपकी डिसीजन मेकिंग है, आपका कम्युनिकेशन है, आपकी पर्सनालिटी है, बहुत सारी चीज़ें मायने रखती हैं। इसलिए सिर्फ ये मत सोचिएगा कि आपका जीएस अच्छा है, आपकी सब्जेक्ट पर कमांड अच्छी है तो आपका इंटरव्यू अच्छा जाएगा, बल्कि सब्जेक्ट पर कमांड अच्छी है तो उससे तो बहुत ही कम क्वेश्चंस होंगे, लेकिन बाकी क्वेश्चंस आपसे ज़्यादा होंगे। तो जिन बच्चों को ऐसा लगता है कि 2019 में उनका इंटरव्यू कॉल होगा, वो इंटरव्यू की तैयारी टाइम टेबल बनाकर शुरू कर दीजिए, भले ही आप 2020 की तैयारी में लगे हुए हैं। और कुछ ऐसे बच्चे हैं जो कि ये सोच रहे हैं कि उनका हो गया नहीं होगा, तो मैं उनको कहना चाहूँगा कि ठीक है, अगर आप आ, सोच रहे हैं कि पहले रिज़ल्ट आ जाए उसके बाद आप इंटरव्यू की तैयारी करेंगे, तो देखिए मैं आपसे भी ये कहना चाहूँगा कि साक्षात्कार की तैयारी करने के लिए कोई अलग से बहुत बड़ा आपको टाइम टेबल नहीं बनाना है। दिन में डेढ़ दो घंटे की तैयारी करके भी आप तैयारी को अपनी अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि आपको पढ़ना क्या है, वही डेली करंट अफेयर्स, इंटरव्यू से जुड़े हुए क्वेश्चंस, थोड़ी सी पर्सनालिटी, थोड़ा सा कम्युनिकेशन, इस पर वर्क करना है। तो आपको थोड़ा सा ये भी देखते रहना चाहिए। जिन बच्चों का 2019 का मेंस अच्छा नहीं गया है तो निश्चित रूप से उनको 2020 की तैयारी करना चाहिए। अब ये दूसरी बात है। तो यहाँ पर जो बच्चे जिनका प्रीलिम्स में कट ऑफ जो मैंने बताया है उसके आसपास हैं, सेवेंटी, सेवेंटी प्लस हैं, ऐसे बच्चों को तो मेंस की तैयारी में लग जाना चाहिए। और जो बच्चे थोड़े से आसपास हैं उनको भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और मुख्य परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। अब बात आती है कि मुख्य परीक्षा की तैयारी किस प्रकार से करें, तो मैंने हमेशा से बताया है कि ऐसे बच्चे क्या हैं जो कि बीच में रहते हैं कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो उनको हमेशा बीच का रास्ता ही चुनना चाहिए। और ऐसे बच्चे जो सेवेंटी प्लस हैं उनको पता है कि मेंस कॉल होगा, तो उनको भी थोड़ा सा मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी स्ट्रेटजी। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं कि जिनका मेंस कॉल होगा, जिनके सेवेंटी प्लस हैं, तो वो मेंस को ही फोकस करके तैयारी करें, लेकिन जिनको लगता है हो भी सकता नहीं भी हो सकता, तो फिर वो बीच का रास्ता ही निकालें। और बीच का रास्ता ये है कि वो प्री और मेंस का कॉमन सिलेबस निकालें और उसको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ें और थोड़ा सा अलग से टाइम निकालें, तो जो प्री के अलग सब्जेक्ट्स हैं जो मेंस से अलग हैं उनको पढ़ना शुरू करें। और जिनको लगता है कि मेंस कॉल होगा, तो ऐसे बच्चों को एक बारी पूरा मेंस का सिलेबस पढ़ के और मेंस के पुराने क्वेश्चंस देख के लगा के और उसके बाद फिर उनको सब्जेक्ट कंप्लीट करना चाहिए और सब्जेक्ट कंप्लीट होने के तुरंत बाद ही उनको अपनी जो है आ, कहना चाहिए राइटिंग स्किल्स पर काम करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट लगाना चाहिए, क्योंकि उनको ये चीज़ें एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस बार करना पड़ेगी। उनको ये देखना पड़ेगा कि जो वो पढ़ रहे हैं, जो वो सोच रहे हैं कि ये ऐसा करेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, क्या वो वाकई में कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। और ये ऐसा सिर्फ टेस्ट दे के ही पॉसिबल होगा। और अब बात आती है 2021 की, तो बहुत से बच्चे जो कि 2021 का सपना देख रहे हैं उनके लिए भी मैं यही कहूँगा कि 2021 अप्रैल में होगी या नहीं होगी और लेट हो जाएगी, इस पर अभी कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन चार महीने का समय है, चार महीने में बहुत कुछ हो सकता है। तो मैं यही कहूँगा कि प्री और मेंस का सिलेबस अच्छे से पढ़िए, उसको डिकोड करिए एक एक टॉपिक को, फिर जो टॉपिक कॉमन है उनको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से रेडी करिए, क्योंकि मेंस में हम चीज़ों को समझते भी हैं और रटते भी हैं, जिससे हमारा प्रीलिम्स और अच्छा हो जाता है। और प्रीलिम्स के जो सब्जेक्ट मैच नहीं करते उनके लिए अलग से स्ट्रेटजी बनाइए और उनको रटिए, पढ़िए, ठीक है। और इतना सब करने के बाद आपको एक चीज़ और करनी है कि जो भी टॉपिक आप सॉल्व कर रहे हैं, सपोज अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री में आपने आज हड़प्पा सभ्यता पढ़ा तो उसके क्विज़ लगाइए, उसके बाद अगर आपने वैदिक सभ्यता पढ़ा तो फिर मौर्य काल पढ़ा तो उसके क्विज़ लगाइए। ऐसे टॉपिक को कंप्लीट करते जाइए और उससे रिलेटेड संबंधित क्विज़ भी लगाते जाइए। फिर आखिरी में आप टेस्ट सीरीज़ लगाएं, टेस्ट सीरीज़ दें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करें और जब तक आपके कम से कम आप कोशिश करें कि चालीस पचास हज़ार क्वेश्चंस आप लगाएं तो निश्चित रूप से आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। मेरी टेस्ट सीरीज़ भी आप ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि मेरी टेस्ट सीरीज़ में आपको कन्वेंशनल क्वेश्चन नहीं मिलेंगे। अब जैसे आपसे पूछा जाए कि भाई, आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि भाई भारत छोड़ो आंदोलन किसने चलाया, ये सभी को पता है, क्योंकि एक तरीका होता है। सोचिए आप, जो मान लीजिए सौ क्वेश्चन है, अब सौ क्वेश्चन हैं, अब उसमें मैं चाहे आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लूँ जो आपको आते हैं और चाहे मैं ऐसे क्वेश्चन पूछ लूँ कि उसमें कुछ नया सिखाने की कोशिश करूँ, तो मैं सौ में से मुश्किल से दस या बारह पंद्रह क्वेश्चन ऐसे रखता हूँ रखता हूँ जो आपको आते होंगे। बाकी मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन ऐसे रखूँ, नए रखूँ, वही टॉपिक जो आप पढ़ते हैं जिस पर ध्यान नहीं देते उनसे लेकर आऊँ, क्योंकि ये सबको पता है कि भाई आ, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया। अब ऐसे क्वेश्चन मैं पूछ पूछ के क्या करूँगा, एक तो आपका भी टाइम ख़राब करूँगा, क्योंकि आपको खुद को पता है भारत छोड़ो आंदोलन, सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ कॉमन क्वेश्चन। तो कहने का मतलब ये है कि जनरली जो टेस्ट सीरीज़ आपकी बनाई जाती हैं, जो टेस्ट आप देते हैं, आप सभी बच्चों को ये वाकई में पता ही नहीं होता है कि उस टेस्ट में अगर ऐसे कन्वेंशनल क्वेश्चन फिफ्टी परसेंट भी हैं तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि आप ये कह लीजिए कि अगर वो एक घंटे का टेस्ट आपने दिया है तो आपके तीस मिनट वेस्ट हो गए हैं, क्योंकि पचास क्वेश्चन आपके वही थे जो कि आपको आते थे। तो हमेशा मैं टेस्ट में कोशिश करता हूँ कि आपको नए से नए क्वेश्चन दूँ जिससे आपको नया सीखने को मिले और मेंस की टेस्ट सीरीज़ में भी यही करता हूँ और जो एक्सप्लेनेशन है उसमें भी मैं कोशिश करता हूँ। साथ ही जो हमारे नोट्स हैं, क्लासेस हैं, कक्षाएँ हैं, उनमें भी मैं कोशिश करता हूँ कि बच्चों की जो डे टू डे प्रोग्रेस हो रही है उसको ऑब्ज़र्व करूँ, क्योंकि सिर्फ फ़ीस भरने से सिलेक्शन नहीं होगा कि आपने किसी संस्थान में आए, फ़ीस भर दी या स्टडी मटेरियल की फ़ीस भर दी या टेस्ट पेपर्स की फ़ीस भर दी और आपका सिलेक्शन हो गया। तो अगर फ़ीस भरने से सिलेक्शन होता होता तो आज सब अपना घर द्वार और ज़मीन जायदाद बेच के फ़ीस भर भर के सिलेक्शन ले लेते। सिलेक्शन होता है कि टीचर आपको ऑब्ज़र्व कर रहा है कि नहीं हो रहा, कर रहा है। आज आपने जो पढ़ा, कल आपने जो पढ़ा, परसों आपने जो पढ़ा, उससे आप में कुछ सुधार आया कि नहीं आया। आपने जो टेस्ट दिया, आज आपके पचास नंबर है, कल बावन है, तिरपन, ऐसे सुधार आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो वो टीचर ऑब्जर्व करेगा, आपको टोकेगा, रोकेगा, आपको आपकी कॉपी चेक करके बताएगा कि ये गलती देखो यहाँ पे करी है, अब अगली बार जब आप आंसर राइटिंग करना तो ये गलती मत करना। तो बस डिफरेंस यही है हमारी सोच का कि आप जब तक अपनी रणनीति नहीं बदलोगे तब तक आपकी दिशा नहीं बदलेगी, जब तक आपकी दिशा नहीं बदलेगी तब तक आप अपनी मंजिल तक।